Hello students, welcome to life at AMU. आप सभी स्टूडेंट्स को एक क्वेरी रहती है, लाइक जब एंट्रेंस एग्ज़ाम में जाते हैं तो उसमें हमें क्या-क्या सामान लेके जाना होता है। ये क्वेरी सही भी है और इम्पोर्टेंट भी है, क्योंकि बहुत बहुत बार ऐसा होता है बच्चे कुछ भूल जाते हैं या फिर कैसे जाना है और एग्ज़ाम में कैसे अपीयर होना है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्वेश्चन अटैम्प्ट कैसे करना है, उस सब के बारे में भी आइडिया देने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या होता है, देखिए जब भी आपका कोई एग्ज़ाम होता है, AMU में जाना है आपको, जामिया के दोनों के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, ऑब्वियसली एडमिट कार्ड होता है। एडमिट कार्ड के बिना आपको एंट्री नहीं मिलती, और एंट्री तो दूर की बात, आपको ये भी नहीं पता होता एग्ज़ाम कब है, किस टाइम है, किस जगह है। तो ऑब्वियसली एडमिट कार्ड तो आपको देखना पड़ेगा। अब उसकी फ़ोटो कॉपी करानी होती है, फ़ोटो कॉपी में अब ये भी पूछते हैं colour and black and white क्या कराएं, तो आप कोई भी करा लीजिए, ब्लैक एंड वाइट ही कराइए, अपने पैसे भी बचाइए, कोई इशू नहीं होता। तो ये मत सोचिए पाँच दस रुपये में क्या होगा, ये सब वेस्टेज ऑफ मनी है। इसके बाद क्या होता है, एडमिट कार्ड की ये क्वेरी रहती है, एक निकलवाएं या दो निकलवाएं, हमें एडमिशन के वक्त ज़रूरत पड़ सकती है वो। अगर आपको एडमिशन के वक्त ज़रूरत पड़ेगी तो ऑब्वियसली डाउनलोड हो जाता है वो वेबसाइट से। जामिया में ज़रूरत पड़ती है, AMU में मांग भी लेते हैं, नहीं मांगते नहीं, वैसे ये जामिया में मांगा जाता है, तो इसलिए वेबसाइट से उस वक्त भी डाउनलोड हो जाता है अगर आपको आईडी पासवर्ड याद रहेगा तो। इसलिए आप एक ही प्रिंट डाउनलोड करवाइए जो exam hall में आपको ले जाना है। फिर उसमें फ़ोटोज़ की बात आती है, फ़ोटो आपको ऑब्वियसली दो रखने होते हैं। दो कैसे, अगर आपने पेस्ट कर लिया उस पर एडमिट कार्ड पे ऑलरेडी, तो उसके अलावा एक और चाहिए होता है, उसे आप वहीं से घर से भी पेस्ट करके जा सकते हैं, वरना आपको exam hall में भी कुछ पेस्ट करने के लिए मिल जाता है, तो आपको इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। पेन आपको पता है कि बॉल पेन ले जाना है, चाहे आप ब्लू यूज़ कर लीजिए चाहे ब्लैक कर लीजिए, वैसे दोनों होने चाहिए आपके पास। आप ब्लैक यूज़ करेंगे तो बेहतर रहता है, तो ब्लैक ही यूज़ कीजिएगा, मैं सजेस्ट करूँगा आपको, वो आपका डार्क दिख जाता है, ठीक है। और बॉल पेन यूज़ करना है, जेल पेन कभी मत यूज़ करना, क्योंकि ओ एम आर शीट होती है, जब आप फिल करते हैं ऑब्वियसली, अब यहाँ पे फिल कर रहे हैं तो यहाँ वाला क्वेश्चन थोड़ा हिल जाता है, तो वो फैल जाती है इंक, उस वजह से आपका ओ एम आर शीट ख़राब हो सकता है, मतलब जब कंप्यूटर में स्कैन होता है उसमें गड़बड़ हो सकती है, तो इसलिए जेल पेन कभी मत यूज़ कीजिएगा। अब जब भी आप एग्ज़ाम में बैठते हैं और टाइम का ज़रूर ख्याल रखिएगा, टाइम आपको जो ओ एम आर शीट भरने के लिए टाइम दिया जाता है वो अलग से मिलता है आपको, आधा घंटा या पंद्रह बीस मिनट जितने भी होते हैं। उसके अलावा आपको एग्ज़ाम टाइम, मतलब जो पेपर अटेम्प्ट करने का होता है वो अलग से मिलता है। ओ एम आर शीट के लिए आपको फिल करने के लिए अच्छा खासा टाइम मिलेगा। उसमें क्या करते हैं बच्चे की कंफ्यूज होते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने लगते हैं कि हमारा टाइम कम ना पड़ जाए और हमारे दूसरे टाइम से मैनेज ना हो जाए। अगर आप टाइम से पहुँच रहे हैं, दो बजे का एग्ज़ाम है तो दो बजे ही से पंद्रह मिनट पहले ही अंदर एंट्री ले लें, आधा घंटा पहले वैसे स्टार्ट हो जाती है एंट्री, तो इसलिए आप जल्दी एंट्री ले लें उसमें आपको। लेकिन ओ एम आर शीट आपको टाइम पे ही मिलेगी, पेपर आपको टाइम पे मिलेगा।
वो आपको सील मिलता है, सील आप खोल नहीं सकते पेपर की जब तक आपका टाइम ना हो, तो इसलिए टाइम पर पहुंचिएगा। फिर उसके अगर आपकी कोई गड़बड़ी हो जाती है ओ एम आर में, वैसे नहीं करनी, क्यों नहीं करनी, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है आपको पूरा इन्विजिलेटर्स जो होते हैं पूरा गाइड करते हैं कि ऐसे आपको फिल करना है, ये सब चीज़ वो बोलते रहते हैं कि गलती मत कीजिएगा, अगर कुछ पूछना है पूछ लीजिए, तो आप पूछिए उनसे, कोई कुछ नहीं बोलेगा। मैं हमेशा बोलता हूँ ये चीज़, इसलिए आप उनसे पूछिए, अपने से कोई स्टेप नहीं लेना है कि मैं फिल कर देता हूँ यहाँ पे यही हो सकता है, तो ऐसा नहीं करना, क्योंकि उसमें फिर गड़बड़ी हो जाती है। दूसरी ओ एम आर नहीं देते आपको, उसी में सही ठीक ठाक करवा देते हैं, लेकिन अब उसमें कंफर्म नहीं रहता आपकी ओ एम आर रीड होगी कंप्यूटर में या नहीं होगी। अब ये भी होता है कि सर हमारी गड़बड़ी हो गई थी, ये गलत कर दिया था हमने, ऐसे ऐसे करके आए हैं ओ एम आर में, दोबारा से फिल किया उसी में कट करके, तो हमारे रिजेक्ट तो नहीं होगा। अब उसमें मैं कोई कुछ नहीं कह सकता, वो तो आगे कंप्यूटर ही बताएगा कि हुआ है या नहीं हुआ है, रिज़ल्ट बता देता है। अगर रिज़ल्ट आ गया तो सही है, बाकी रिजेक्ट हो गई है मे बी इस वजह से अगर आपके मार्क्स ज़्यादा थे और नाम नहीं आया, ये भी रीज़न हो सकता है, तो उस केस में कुछ नहीं किया जा सकता। इसलिए मैं आपको पहले ही अटेंड कर रहा हूँ, एक्टिव कर रहा हूँ कि आपको ध्यान से भरना है। और कोई भी बात होती है, कुछ भी बात होती है, इसके अलावा आप पानी वगैरह ले जा सकते हैं, अपना पानी मिल जाता है, लेकिन बेटर है आप अपना ले जाएं, खाने पीने के लिए कुछ ना ले जाएं। और ध्यान रखिए फ़ोन या इलेक्ट्रॉनिक वॉच या फिर कोई पेपर बिल्कुल ना हो आपके पास, आपको वहाँ से एग्ज़ाम से निकाला जा सकता है अगर आपके पास मिल जाए। अपना फ़ोन हमेशा गेट के, मतलब जैसे फैकल्टी में है, किसी फैकल्टी में, फैकल्टी के गेट के बाहर जो आपके पेरेंट्स वगैरह खड़े हैं उन्हें ही देकर जाएं, या अगर किसी के पास रुके हैं, होटल में रुके हैं, वहीं रख के आएँ। क्योंकि ऐसा होता है कोई टीचर क्लास में रखने देता है, कोई टीचर क्लास में नहीं रखने देता है। ऐसा होता है कोई कलेक्ट कर लेता है, लेकिन कोई कोई बोलता है नहीं हम कलेक्ट नहीं करेंगे, आप बाहर ही देकर आए, आपको भेज दिया जाता है। ये बाहर गेट पर ही आपको जो यूनिवर्सिटी पुलिस होती है वो रोक कर आपसे बोलती है बाहर जाइए, इसे देकर आइए। आपके पास अगर कोई नहीं आया साथ में तो वहाँ पे इशू हो जाता है, ऐसे ही किसी अननोन को देना आ, कुछ पता नहीं होता। और बाकी कोशिश करूँगा मैं रिव्यूज़ लेने के ज़्यादा से ज़्यादा, तो इस बार में भी कम रिव्यूज़ आएँ लेकिन आएंगे, और इसलिए चैनल सब्सक्राइब करके रखना। जितने एग्ज़ाम के रिव्यूज़ लूँगा मैं दिखा दूँगा, आ जाएंगे, अपलोड कर दूँगा। और वीडियोस देखते रहिए, सभी हेल्पफुल वीडियोस हैं। कमेंट कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए। Thank you.